एक बार दर्वाजे पर लगी कि इन ने मुझसे पूछा मेरा भविष्य क्या है? मेरे भविष्य के बारे में मुझे बताएं दर्वाजे के जोड़ पर लगी उस कील ने मुझसे सवाल किया मेरा भविष्य बताएं मैंने कहा बहुत कुछ हो सकता है बहुत कुछ हो सकता है भविष्य में कील उच्शुक हुई जानना चाती थी बविष्य मैंने कहा अभी तो कुछ बरसों तो दर्वाजे के इस जोड़ पर यू की यू ही लगी रहेगी कुछ बरस ऐसे ही उसके बाद हो सकता है कोई आये तुझे नोच कर बाहर कचरे में फैक दे और लकड़ी का कुछ और उप्योग करें हो सकता है दर्वाजा किसी और काम में उप्योग हो या हो सकता है कि तुझे दर्वाजे के साथ जब दर्वाजा जीर्ण शीर्ण हो जाए दर्वाजे की लकड़ी को अगनी में डाल दिया जाए और तुझे भी उसके साथ खाक हो जाना पड़े हो सकता है कि कुछ समय बाद ये दर्वाजा गल जाए तुझे भी जंग आ जाए और तु जंग लगकर सड़कर खराब हो जाए कील बीच में ही मेरी बात को काट कर बोलती है क्या बेकार की बाते हैं क्या बेकार की बाते कह रहे हो कुछ और भी तो हो सकता है कुछ और की उमीद कील ने मेर से वारता बंद कर दी और इंतजार करने लगी किसी दूसरे का जो उसे सच्चाई न बता कर जूटा भविश्य बताएं सच्चाई से अवगत न करा कर कहीं जूट पर उसे खड़ा करें कील इंतजार करने लगी कील को इंतजार है किसी ऐसे भविश्य का जो सुन्दर हो चाहे सत्य न हो पर सुन्दर हो क्या हम भी उस कील की तरह नहीं क्या हम भी वो कील नहीं हम भी सच नहीं सुनना चाहते हैं जीवन में दुख घट रहा है वास्तविक्ता है चुपाते फिरते हैं अपने आपको मनोरंजन में डालते रहते हैं अपने आपको बचाने का प्रयास करते हैं उस वास्तविक्ता से जो दुख है गौतम बुद्ध कहा करते थे जीवन दुख है इसका कदापी ये अर्थ नहीं कि वास्तविक्ता है इसे आप नजर अंदाज नहीं कर सकते मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि जीवन में दुख है कोई ऐसा आदमी है जिसको सुख है, आनन्द है ऐसा आदमी जरूर होगा तो जीवन में दुख है तो वो अव वास्तविक है तो वो जाए कहीं पर चड़े बिल्डिंग पर तुड़वा ले अपने हाथ पैर और फिर आए जीवन में दुख है नहीं मैं कोई आत्म पीडा की बात नहीं कर रहा हूं जीवन को जब आप समझते हैं जीवन को जब गहराईयों से देखते हैं तो दुख तो घट रहा है दुख सार्व भूमिक है सभी जगे घट रहा है वरतमान काल भूत काल बविश्य काल सभी में दुख है भूत और बविश्य इन दो चीजों को दौम अच्छी तरह से भली भाती जानते हैं कि दुख है लेकिन वरतमान भी वरतमान भी दुख में कटा जा रहा है वस्तु तो पूछा जाए तो वरतमान वरतमान ही नहीं है वरतमान वरतमान को पकड़ने की दोड़ में ही कब भूत हो जाता है वरतमान कब भूत हो जाता है वरतमान भी निकलता जा रहा है हमारे हाथ से वरतमान, वरतमान ही नहीं रहता भूत हो जाता है वरतमान गट रहा होता है उससमें आप नहीं होते आप या तो बूतकाल में होते हैं या भविश्यकाल में होते हैं हम तरह तरह की इच्छाएं पालते हैं इच्छा किसी कमी की प्यास से उत्पन्न होने वाली भावना इच्छा जो कुछ आपके पास नहीं है उसको पाने की इच्छा उसको पाने की इच्छा दुख देती हैं हम जो चाहते हैं वो ना हो तो दुख जो हम नहीं चाहते हैं वो घट जाए तो दुख इच्छाएं पाल लेते हैं इच्छा स्वायम ही दुख है इच्छा का होना ही दुख है किसी प्रकार इच्छा पूरी भी हो जाएं किसी प्रकार इच्छा पूरी भी हो जाएं तो भी दुख क्योंकि एक इच्छा के पूरे होते ही अने एक नई सो इच्छाएं लग जाती है किसी प्रकार इच्छा पूरे होने पर भी दुख है इच्छा सजो उमीद थी इच्छा से जो सुख प्राप्ति का हमने सपना सजो रखा था इच्छा पूरी होने पर भी वो इतना सुख नहीं देता जितनी की हमको उमीद थी तो इच्छा पूरी हो जाएं तो भी कहीं वह सुख नहीं दिखता जिसुख की हमें उमीद थी कहीं न कहीं दुख दुख सरकता ही रहता है दुख सरक रहा है आप में कुछ लोग कुछ लोग जानते हैं कि वह सरक रहा है कुछ लोग नहीं जानते कि वह सरक रहा है पर दुख सरक रहा है आप साधरनत अपने दैनिक जीवन में देखें सुख की कोई भी भावात्मक अनुभूती नहीं बता सकता वो सर्फ यही कहेगा कि दुख नहीं है दुख का अभाव दुख नहीं है वो सुख है सुख का वर्णन नहीं कर पाएगा महा कावियों के रचियता बड़े बड़े महा कावियों के रचियता भी सुख को दर्शाने में असमर्थ है आप कोई भी महा काविय उठा कर देखें वो नायक के नाईका के कष्ट की कहानी है उसके संगर्ष की कहानी है और जैसे ही सुख आता है काविय समाप्त कहानी खतम क्यों? सुख का हम वर्णन ही नहीं दे सकते फिल्म है हम आज कल की फिल्में भी देखते हैं पुरानी फिल्में भी देखते हैं कोई फिल्म नहीं मिलेगी जो सुखी सुख पर चल रही हो तो उसमें कोई कहानी नहोगी वो आपकी भावनाओं को नहीं चुएगी वस्तु तो हो ही नहीं सकती जिसमें सुख सिर्फ सुख हो क्योंकि सुख की अनुबूती दुख की प्रिष्ट भूमी पर ही इस पश्ट होती है ऐसी कोई फिल्म, ऐसा कोई महा काव्य ऐसी कोई कहानी नहीं होगी जिसमें नायक को कश्ट न होता हो वो कश्ट से होकर ही गुजरेगी कश्ट दुख और जैसे ही सुख आता है यकायक यकायक परदा गिर जाता है नहीं बता सकते हैं आप उसको वर्ण नहीं कर पाएंगे सुख का यकायक परदा गिर जाता है